हे दोस्तों, sangamswadka में आपका स्वागत है। तो आज मैं आप सबके लिए कच्चे केले की एक और रेसिपी लेके आई हूँ, कच्चे केले का Kofta, जो खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है। तो चलिए इसे जल्दी से बना लेते हैं। तो इसे बनाने के लिए मैंने लिए हैं यहाँ छः कच्चे केले। इसके ऊपर और नीचे के हिस्से को हम इस तरीके से काट के अलग कर लेंगे। अब इन सभी केलों को हम छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लेंगे। तो यहाँ मैंने एक केले के तीन हिस्से किए हैं। तो देखिए, मैंने यहाँ सभी केलों को इस तरीके से छोटा-छोटा काट लिया है। अब इन सभी केले के टुकड़ों को हम एक कुकर में डाल देंगे और इसके साथ ही डाल देंगे यहाँ दो medium size के आलू।
अब इसमें देंगे हम थोड़ा सा नमक, आधी छोटी चम्मच Haldi powder और एक गिलास पानी देकर हम कुकर को बंद कर देंगे और इसे फुल फ्लेम पर एक सीटी लगाएँगे। इसके बाद हम गैस को बिल्कुल धीमी आंच पर करके छः से सात मिनट धीमी आंच पर ही इसे पकने देंगे। इसके बाद हम गैस बंद कर देंगे और कुकर को अपने आप ठंडा होने देंगे। तो देखिए, आलू और केले बहुत अच्छे से बॉईल हो गए हैं। तो अब केले के छिलकों को हम अच्छे से छील लेंगे। तो केले के छिलकों को हम फेंकेंगे नहीं, इसका हम बनाएँगे भरता। तो भरते की रेसिपी अगर आप जानना चाहते हैं तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए, मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी। अब बॉयल आलू के साथ हम केलों को अच्छे से मैश कर लेंगे ताकि इसमें कोई भी लम्स ना रहे। अब इसमें हम देंगे एक medium size का बारीक कटा हुआ प्याज और बारीक कटी हुई हरी मिर्च, आधी छोटी चम्मच Haldi powder, एक छोटा चम्मच Dhaniya powder, एक छोटा चम्मच Kashmiri lal mirch का पाउडर, स्वाद अनुसार नमक और एक चम्मच मैदा। इसे हम आलू और केले के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें देंगे हम एक चम्मच देसी घी। तो देसी घी देने से हमारे कोफ्ते बहुत ही फ्लफ़ी बनेंगे और जो भी ग्रेवी हम बनाएँगे वो बहुत ही अच्छे से इसके अंदर चले जाएँगे। अब हाथ में थोड़ा सा तेल लगाएँगे और अपने मनपसंद शेप या साइज़ के हम कोफ्ते बना लेंगे। तो आप कोफ्ते चाहे गोल गोल बनाएँ या टिक्की के फॉर्म में बनाएँ। तो मैंने यहाँ टिक्की के फॉर्म में कोफ्ते बना लिए हैं।
अब हम इसे डीप फ्राई करेंगे। तो तेल जब अच्छे से गर्म हो जाए तो हाई मीडियम फ्लेम पर हम कोफ्तों को फ्राई कर लेंगे। हमें इसे गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करना है। तो देखिए जैसे जैसे कोफ्ते फ्राई हो रहे हैं ये कितने बढ़िया अपने आप ही फूलने लगे हैं। तो बिल्कुल परफेक्ट गोल्डन ब्राउन कलर आ गया है हमारे कोफ्तों का। तो इसे हम अलग कर लेते हैं एक बर्तन में और हमारे दूसरे बैच को भी हम फ्राई कर लेते हैं। तो दूसरा बैच भी हमारा फ्राई हो गया है। अब एक कढ़ाई में हम एक बड़ा चम्मच तेल गरम करेंगे। इसमें देंगे हम एक Tej patta, एक छोटा चम्मच जीरा, एक चुटकी हींग, एक हरी मिर्च बीच से कटी हुई और प्याज और टमाटर का पेस्ट। तो मैंने यहाँ दो medium size के प्याज और दो medium size के टमाटर का पेस्ट बना लिया है। गैस को हमें मीडियम आंच पर रखना है और इसे एक से डेढ़ मिनट भून लेना है। अब इसमें देंगे हम एक चम्मच अदरक और लहसुन का पेस्ट। इसे भी मीडियम आंच पर चलाते हुए अच्छे से भून लेंगे। अब स्वाद अनुसार नमक देंगे, आधी छोटी चम्मच Haldi powder, दो छोटे चम्मच Dhaniya powder, एक छोटा चम्मच Kashmiri lal mirch का पाउडर और एक छोटा चम्मच भुने हुए जीरे का पाउडर। तो इसे भी हमें एक से डेढ़ मिनट अच्छे से भूनना है। गैस को हमें मीडियम आंच पर ही रखना है। अब हम इसमें देंगे Bengali Bhaja moshla। तो इससे हमारे कोफ्ते का टेस्ट बहुत ही बढ़िया आएगा और हमारी ग्रेवी बहुत ही टेस्टी बनके तैयार होगी। तो इसकी रेसिपी अगर आप जानना चाहते हैं तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए, मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी। अब इसमें देंगे हम एक चम्मच बेसन। बेसन बिल्कुल ऑप्शनल है, लेकिन इससे हमारी ग्रेवी बहुत ही बढ़िया तैयार होगी। तो इसे भी मीडियम आंच पर लगातार चलाते हुए अच्छे से भून लेंगे। तो देखिए मसाले अच्छे से भुन गए हैं, तेल बिल्कुल अलग होने लग गया है मसालों से। तो अब हम इसमें देंगे एक गिलास पानी, एक छोटा चम्मच कसूरी मेथी, इसे मैंने हाथ से क्रश करके दे दिया है, और इसे ढककर दो से तीन मिनट उबाल आने तक पकने देंगे। तो देखिए हमारी ग्रेवी में बहुत ही बढ़िया उबाल आ गया है। तो इसी समय हम इसमें डाल देंगे हमारे कोफ्ते और इसके बाद हमें सिर्फ एक मिनट इसे उबालना है और गैस को हमें बिल्कुल बंद कर देना है। अब इसमें देंगे हम एक चम्मच Ghee और बारीक कटा हुआ हरा धनिया और इसे अच्छे से मिक्स करके हम हमारे कोफ्तों को गर्मा-गर्म परोसेंगे। तो देखिए कितने बढ़िया हमारे कच्चे केले के कोफ्ते बनके तैयार हो गए। अगर आपको रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।